चिल्बिला रेल्वे स्टेशन रोड पर विकास कुपता का मेडिकल स्टोर है स्थानिय लोगों के मुताबिक गुरुवाराद बाइक से पहुंचा एक युवक कई दुकानों के प्रचार बोर्ड में लिखे मुबाइल नंबर को एक डारी में लिख रहा था विकास ने कारण पूछा तो आरोपित गाली गलोज करते हुए 5,000 रुपे रंगदारी मांगने लगा मौके पर जिटे स्थानिय लोगों ने आरोपित को दबोचने के बाद पीटना शुरू कर दिया चिल्बिला चौकी प्रभारी ने कारवाई का आश्वासन देकर महौल शान कराया CEO सिटी अंजनी कुमार राय ने बताया कि नशे में धुर्द बाइक सवार बलीपूर निवासी अनिल श्रिवास्तव रंगदारी मांग रहा था उससे पूछताश की जा रही है प्रताबगर में लूट के वांचित आरोपी को पकड़ने गई जेटवारा पुलिस पर गाउवालों ने इट पत्थर वर लाठियों से हमला कर दिया जेटवारा पुलिस चेक्टर के पतुल की सराय मकई निवासी आरोपी को पकड़ने गुरुवार दुपहर गाउव गई थी इस दौरान करीब धाइस सो ग्रामीनों ने पुलिस टीम पर पत्राव शुरू कर दिया पुरिस फालों का आरोप है कि ग्रामीनों की और से फाइरिंग भी की गई पत्राव में दरोगा अजे घायल हो गया आरोपी मौके का फायदा उठा कर फरार हो गया जेटवारा पुलिस भी मौके से जान बचा कर भागी घटना की सूचना मिलते ही मैकमे में हरकम मच गया लाल गंज के सीओ ओपी दूबे महेश गंज वा लाल गंज थाने की फोर्स लेकर गाँ पहुँचे और भीड को खदेड कर तलाशी ली पर वो हाथ नहीं आया पुलिस ने शाम पांच बजे दोबारा भी चापा मारा पर वसीम नहीं मिला जेटवारा थाना ज्यक्ष मनीश पांडे का कहना था कि आरोपी को बचाने के लिए भीड ने पुलिस पर पत्राव वो फाइरिंग की इस मामले में हमलावरों के खिलाफ FIR दर्ज की जा रही है वसीम के घरवालों ने चापा मारने गए पुलिस टीम पर बच तलूकी का आरोप लगाया परिजनों का कहना था कि पुलिस सीधे घर के अंधर गुसी पुलिस का अक्रामक रवया दे गाम वाले भी आक्रोशित हो गए और पुलिस कर्मियों को दड़ा लिया दुबारा पहुंची पुलिस की टीम ने जो भी सामने आया उसे पीटा गाम वालों ने पुलिस पर तोड़ फोड का भी हारोप लगाया है पुलिस की पिताई से आधा दरजन लोग घायल हो गए कंधाई लाके के सर्वजीत पुर निवासी, कॉंग्रेस नेता, मदन सिंग का दिवान गंच बाजार में रोट किनारे पेट्रोल पंप है गुरुवाराच पेट्रोल पंपर कंपनी के प्रचार के लिए लगे ग्लोशाइन बोर्ड में शौट सर्किट से आग लग गए पंप के कर्मचारी बालू की मदद से आग पर काबू पाने का प्रयास करने लगे पर आग बढ़ गई और अपनी चपेट में एक स्कूली बस वर ट्रक को भी ले लिया लगबग एक घंटे की कडिक मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया इस दरान बारिश होने से भी आग पर तेजी से काबू पाने में मदद मिली पर अपर अपर गप आप दो अपर से का अइसे लागा कि आप अपर आप दो पता है तर्टा अपर प्राप नेता है मैंटी कुमाथ है है यह नियुक्त नकलत है जाल जाल वह उतक्क्राइण है है तक का आप जाथ यार कई से लगा अब राधियों के खिलाफ आई जी मोहिट राधियों अब तक की सवलता से खासी उत्राहित है अब तक पुलिस जनता से मिली सूचना पर 30 से अधिक चोरी की बाइके 10 से अधिक पिस्टिल वर 20 से अधिक तमंचे बरामत कर कई शातिरों को गिरफतार कर चुकी है इसे देखते हुए पुलिस ने मुनादी के शब्दों में परिवर्तन करने के साथ ही इसका दाइरा भी बढ़ाने का निर्ने किया है S.P. देवरंजन वर्वा ने बताया कि 20 थाना इलाकों में 4 प्रकार की मुनादी की जाएगी इसमें अब 6 मैने के भीतर घोशिट, जिला बदर, इनामिया अपराधी, परार अभियुक्त और कोट से गैर जमानिती वारंट वाले अपराधियों के खिलाफ सूचना देने की बात की जाएगी पुलिस ने अब चोरी का माल चिपाने, अव्याद हत्यार चिपाने वा अपराधियों को शरण देने के जुर्म में परिवार वालों को गिरफतार करने के अपने शब्दों में परिवर्तन कर दिया है पुलिस अब मुनादी में एलान कर रही है कि अपरादियों की मददगारों को पकड़ा जाएगा इसमें परिवार सहित सभी लोग शामिल होंगे पुलिस को देए और अपरादियों को पकड़लों में कुलिस की मदद देए सही सुचना देने वाले का नाम कोपनी रखा जाएगा और इसको कुलिस की तरफ से इनाम भी दिया जाएगा सुनो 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 कंधई के इटवा दिवान गंज मार्क पर मंगलवाराद पुलिस ने तीन बाइक सवार बदमाशों को पकड़ लिया इनमें पूरे देवजानी थाना कंधई निवासी इश्टियाक वसालेक के साथ विसार निवासी पूरन पूर पठखान थाना नगर को त्वाली शामिल रहे महेच गन थानक शेत्र के जयाकर पुर्वा गिस्था गांग के नारेंद्र कुमार तिवारी ने मुख्य मंती को भेजे शिकायती पत्र में बताया कि 21 अगस को रात करीम 9 बजे वा घर में थे तभी पडोसी गांग के एक दरजन लोगों ने लाठी डंडावा असला लेकर उन पर हमला कर दिया वच्छत से कुट कर जान बचाने को भागे तो वा घर में तोड़ फोड़ करने लगे उनके भांजे रितिक उर्फ पुषपाकर पांडे निवासी जींगूर को पकड़ कर जम कर पीटा और अपने साथ ले गए रास्ते में भी उसकी जम कर पिटाई की यूपी एक सो और थाने की पुलिस को खबर दी तो दरोगा मौके पर पहुँच और रितिक को आरोपितों के चंगुल से छुड़ा कर थाने लाए सांगेपुर थानाद्यक्ष बीपी तरपाठी ने अमेठी के हिन्नई गौरी गंज निवासी नीरत सिंग और उनके साथ ही अगई लाल गंज निवासी अभिशेक सिंग को गिरफतार किया है बुद्वा राज चेकिंग के दौरान पकड़े गए इन बनमाशों के पास से मुंगेर की बनी पॉइंट तीन दो बोर के पिस्टिल चार कार्टूस वा एक मैगजिन बरामद हुई है दोनों ने उधैपुर इलाके से पिस्टिल खरीने की जानकारी दी है इसी तरह महेशन ठाना ध्यक्ष दीन दयाल सिंग ने शेक पुछ चौराश पुलिया के पास बाइक से आ रहे तीन बनमाशों को पकड़ा उनके पास एक एक तमंचावा कार्टूस के साथ पॉइंट तीन दो बोर के बिस्टल भी बरामद हुई है इनमें शारुक, उर्फ, अर्मान, निवासी सरदार का पुर्वा लाल गंच, ललिक कुमार शुकला, निवासी गजाधर पुर नर्यावा और अशोक के सरवानी निवासी हीरा गंच बाज़ार शामिल रहे इनके पास मिली बाइक भी चोरी की ही निकली प्रताबगर्ण में सिचाई संग प्रताबगर्ण ने बैठक कर पुरानी पेंशन की बहाली के लिए 29 वा 31 अगस्ट को कारे भहिशकार करने का निन्ने लिया पुरानी पेंशन बहाली मंच के सह संयोजक रमा शंकर तिवारी ने बताया कि इसमें सभी कर्मचारी शामिल होंगे प्रदेश सरकार ने राजिके कुल 117 तहसीलदारों की डिप्टी कलेक्टर पद पर पदोनती दी है इसमें प्रताबगर में तेनाद रहे चार तहसीलदार भी शामिल है तहसील लाल गंज के तहसीलदार दिनेश कुमार मिश्रा को जिले में ही डिप्टी कलेक्टर पद पर पदोनत किया जाएगा